चैनल के सभी दर्शकों को नमस्कार, जय श्री कृष्णा, प्रणाम। मेरे कुछ दर्शकों ने प्रश्न किया है कि चंद्रमा के साथ यदि शुक्र बैठेगा तो क्या परिणाम होगा, और कुछ दर्शकों ने बात किया है कि चंद्रमा से शुक्र का देखने का कोई विधान ही नहीं है, तुक ही नहीं है। कुछ लोगों ने कहा नवमांश इत्यादि से फलादेश किया जाता है। तो पहली बात तो मैं उन लोगों को कह दूं, अभी आप अच्छी तरह से ज्योतिष को जानो, पढ़ो, समझो, सूत्रों को महात्माओं के देखो, तब आपको ज्ञान होगा। मैं अनेक बार कह चुका हूं, महात्माओं का एक ध्यान योग के माध्यम से ज्योतिष का खुलासा आज तक हुआ है। उन्होंने कोई पुस्तक नहीं पढ़ी, उन्होंने जो भी देखा अपने अंतःकरण को पढ़ करके, ग्रहों के स्वभाव चरित्र को जान करके बताया है। मैं आपको बता दूं, पहले तो मैं उन लोगों के प्रश्न जिन लोगों ने किया है उनके बारे में ये कह दूं कि चंद्रमा शुक्र की अगर युति एक जगह हो जाए चंद्रमा के साथ ही, तो उसका क्या परिणाम होगा, तो मैं वो बता देता हूं। देखिए, जन्म कुंडली की भांति ही चंद्र कुंडली का फलादेश भी किया जाता है। क्यों? जन्म कुंडली प्राण है और प्राण एक नहीं है, प्राण है दस। चंद्र कुंडली एक है, इसलिए जन्म कुंडली के विभिन्न भावों से पृथक पृथक घरों का फलादेश विधान भी भिन्न भिन्न है। जब जन्म कुंडली से दूसरे, तीसरे या बारहवें घर तक शुक्र बैठेगा तो आपके प्राणों पे प्रभाव डालेगा। लेकिन चंद्र कुंडली का क्या मतलब है बताइए? चंद्र कुंडली क्या है? जातक का मन है और संपूर्ण ग्रह नक्षत्र चंद्रमा के इर्द गिर्द रहते हैं, क्योंकि समस्त नक्षत्रों के पति हैं चंद्रमा, और चंद्रमा मनुष्य का क्या है? मन है। जन्म कुंडली के अनुसार बैठे हुए ग्रह चाहे कुछ कम फलादेश करें, लेकिन चंद्र कुंडली से अगल बैठ बगल बैठे हुए ग्रहों का फलादेश बड़ा परफेक्ट होता है। ठीक है। दूसरी बात, जब भी कोई फलादेश करता है तो फलादेश का परिणाम आने में समय लगता है। अब मैंने 35 वर्षों की ज्योतिष साधना में लोगों को जो फलादेश किया उसी समय परिणाम नहीं दिखाई पड़ा, ठीक है, परंतु कुछ काल के बाद वो परिणाम शत प्रतिशत सामने आ गए। चरित्र के बारे में कहा, वह सत्य हुआ। जमीन, जायदाद, मकान, पत्नी, परिवार के बारे में जो कहा वह सत्य हुआ। ये अभिमान नहीं है, ये स्वाभिमान है। और ज्योतिष के उन प्रतीक महात्माओं का अनुसंधान जो हृदय में बैठा उस पर गुमान है, कोई अभिमान नहीं है। बेटा पहले पढ़ो अच्छे से, तब किसी बुद्ध पुरुष के, सत्पुरुष के, जो अनुभवी पुरुष हैं उनके ऊपर टिप्पणी करो। चलिए, चंद्रमा श्वेत रश्मियों वाला शीतल प्रकाशमान ग्रह है और चंद्रमा जातक का मन है। यही नहीं, चंद्रमा भगवान के मन से उत्पन्न हुआ है, इसलिए चंद्रमा से आपके मन पे पड़ने वाले ग्रहों का असर का पूर्ण अनुभव आपको लेना चाहिए, सीखना चाहिए। चंद्रमा से युति कर रहा हो यदि शुक्र, अब शुक्र भी स्निग्ध, चिकना, सुंदर, भोग प्रिय, साफ सुथरा रहना पसंद करने वाला, स्वच्छ रहने वाला विलासी ग्रह है। और चंद्रमा को शुक्र क्या करेगा? विचलित करेगा। परंतु यदि शुक्र और चंद्रमा की युति देखी जाए तो ऐसे लोग बहुत ज्यादा संकल्प विकल्प लेते हैं, बहुत ज्यादा भूमि, भवन, स्त्री, पुत्र, समृद्धि, वाहन, लग्जरीज लाइफ जीने की इच्छा करते हैं और इनको मिलता भी है। चंद्रमा यदि किसी पुरुष के साथ में बैठा हुआ शुक्र ग्रह हो जाए, चाहे कहीं भी बैठा हो, तो शुक्र क्या है, पुरुष के दो चीजों का विचार करना है, एक भोग प्रिय वस्तुओं का, दूसरा पत्नी का। तो शुक्र भी सुंदर है और चंद्रमा भी सुंदर है। ऐसे में पति पत्नी के बीच में दोनों ग्रह सुंदर होने के कारण दोनों ही लोग सुंदर होंगे। जरूरी नहीं कि आप शरीर से और चेहरे से सुंदर हों, जबकि चंद्रमा और शुक्र इकट्ठे बैठेंगे तो जलवायु के अनुसार आदमी के आंतरिक सौंदर्य को बढ़ाएंगे, ना कि बाह्य सौंदर्य को। यदि साउथ अफ्रीका में कोई रहता हो और चंद्र शुक्र इकट्ठे बैठ जाएं तो वहां की जलवायु ही ब्लैक कर देती है, डार्क कर देती है। जरूरी नहीं है कि वहां के लोग बिल्कुल गोरे चिट्टे हों, सफेद हों, लेकिन उनका मन, उनका चिंतन बड़ा सुंदर होगा, संकल्प बड़ा सुंदर होगा। तो यदि चंद्रमा शुक्र इकट्ठे बैठेंगे तो जातक वाक पटु, शायर, गायक, फिल्म इंडस्ट्री से कोई ना कोई संबंध रखने वाला, कपड़े का बिजनेस, फैंसी आइटम्स आइटम्स का बिजनेस, कॉस्मेटिक्स का बिजनेस, दूध, पानी इत्यादि का व्यापार करने वाला जातक होता है। और ऐसे जातक सौंदर्य प्रिय प्रधान पुरुष होते हैं एवं उनके अंतर में संस्कृति कला के अनुसार भोग प्रियता रहती है, ना कि उच्छृंखल मन से किसी के साथ भी भोग प्रिय बन जाएं। अब देखना यह है कि आपके चंद्रमा के साथ शुक्र बैठा है, लेकिन चंद्रमा आपका कितनी डिग्रियों पर है और सूर्य से कितना निकट है। जितनी दूरी पर सूर्य से चंद्रमा होगा उतना चंद्रमा के पास बल होगा, यह सूत्र है। सो यदि शुक्ल पक्ष की अष्टमी से लेकर कृष्ण पक्ष की अष्टमी तक का चंद्रमा है तो आपका चंद्रमा पापिष्ठ नहीं है, बशर्ते आपके चंद्रमा पर किसी पाप ग्रह की दृष्टि ना हो, शत्रु ग्रह की दृष्टि ना हो, चंद्रमा पराजित ना हो, तब आप युक्ति युक्त भोग, संपत्ति, स्त्री, सुंदर वातावरण, अच्छा मकान, श्वेत पशु, गाय, धन, चावल, मोती, हीरा, शंख एवं बहुत सारे सुखों से परिपूर्ण होंगे, निश्चित बात है। अब चंद्रमा के साथ जब शुक्र बैठेगा तो शुक्र धर्मनिष्ठ भी तो है। शुक्र वीर्य तो देता है, बल, ओज, वीर्य, सुंदरता देता है, लेकिन शुक्र न्याय प्रियता भी देता है। इसलिए ज़रूरी नहीं है कि आपका चरित्र दूषित करे। शुक्र चंद्रमा इकट्ठे जब बैठेंगे तो जातक की गृहिणी सुंदर होगी, जातक सुंदर होगा, जातक विचार कुशल होगा और अच्छी काव्य शैली होगी, लेखन विद्या होगी, गायिका गायकी में कहीं ना कहीं उसकी रुचि होगी, संगीत से प्रियता होगी। जब शुक्र और चंद्रमा इकट्ठे बैठे होंगे तो ऐसा निश्चित बात है कि आपके साथ होगा, बशर्ते न शुक्र के शत्रु ग्रह शुक्र को देखते हो और न चंद्रमा के शत्रु ग्रह चंद्रमा को देखते हो। यदि शुक्र के शत्रु ग्रह शुक्र को देखेंगे तो फिर भोग प्रिय बना देंगे, दोषी बना देंगे, विषमता दे देंगे, सुंदरता में कोई ना कोई दोष दे देंगे, नेत्रहीनता दे देंगे, क्योंकि शुक्र नेत्र का भी तो कहीं ना कहीं प्रभाव लेकर बैठा होता है। जिसका शुक्र दोषी हो ग्यारहवें बारहवें और दूसरे घर में, तो उसको नेत्र विकार होता है। पुनः उसको खांसी, खखार, बलगम इत्यादि बनने की स्थिति बन जाती है। तो चंद्रमा शुक्र इकट्ठे होने पर जातक को ठंडी बहुत लगेगी, प्रकृति से वो तालमेल जल्दी नहीं बिठा पाता, वो शांत शीतल जगह पर रहने का शौकीन होगा, सौंदर्य प्रिय होगा, शांत प्रिय व्यक्तियों के साथ बैठना पसंद करेगा, अच्छे लोगों के साथ में रह करके उसे अच्छी बातें सीखने का अवसर मिलेगा, सकारात्मक होता है। तो जिन लोगों ने प्रश्न किया था चंद्रमा और शुक्र से संबंधित, उन प्रश्नों का उत्तर संभवतः मैंने आपको दे दिया। और जिन लोगों के प्रश्न हैं वो प्रश्न मैं एक बार पुनः देखूंगा, फिर आपको उसका जवाब भी दूंगा। तो वीडियो में इतना ही, उसके बाद पुनः मिलेंगे। नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम।